मल में खून आना अपने आप में एक बहुत ही गंभीर बिमारी है, जिसको हम बैग्यानिक भासा में हिमेटो चेजिया कहते हैं, ये बहुत ही गंभीर बिमारी है जो कई कारणों से होती है, उचित कारण का पता लगाना बहुत जरूरी होता है, जिससे इसका उचित समय पर इ आम तोर पर देखे जाने वाली विमारियां हैं, वो पैखाने के रास्ते के आस पास होने वाली विमारियां हैं, जैसे पाइल्स हो गया हैं, जिनको हीमोराइट कहते हैं, फिसर हो गया, उसके उपर अगर हम जाएं तो कोलाइटिस कहते हैं, अलसरेटिव कोलाइटिस हो गया ह प्रॉंस डिजीज हो गई, यह सब बिमारियां, कैंसर हो गया, जो जादा बुढ़े लोग होते हैं, उसमें जादा कम होता है, लेकिन आजकल जो यंग एज हैं, उनमें भी कुछ मरीजों में देखा जा रहा है, जो मल में खूनाने के ज्यादा तर कम केसे देखने को मिलते है कि उपर के आथ हो गया या पेट हो गया, उसमें भी खून का रिशा हो रहा है, तो कभी-कभी नीचे लेटिन के रस्ते से भी खूनाना सुरू हो जाता है, तो यह सब कुछ महतवपूर कारण हैं, जो मल में खूनाने के कारण बन सकते हैं जादा तर केसेज में बच्चों में जो खून आते हैं वो पेट में कीड़ होने की वज़े से आते हैं, जो थोड़ा बहुता सकता है, लेकिन अभी जो कुछ महतवपूर अध्यान किये गए हैं, उसमें देखा गया है कि बच्चों की आतों में एक बिसेश परकार की बीमा जाता है, और उस पे अलसर बन जाता है, और वहां से खून निकलना शुरू हो जाता है, जिसको पालिप कहते हैं, दूसरा जो बच्चों में खून आने का कारण है, वो है कॉलाइटिस, जो जादा तर बड़े लोगों के केसेज में देखा जाता है, लेकिन आजकल की बदल बच्चों में होने वाली बिमारी है, जैसे एनल फिसर या पाइल्स, बच्चों में देखे जा रहा है, लेकिन इनके जो इंसीडेंसेज होते हैं, वो कम पाए गया है, जादा तर केसेज में पॉलिप हो गया, कॉलाइटिस हो गया, यही पाए गया है, एक तो सबसे पहले यही बताएगा कि मेरे मल में खून आ रहा है, दूसरा जिस कारल की वज़े से खून आ रहा है, उसके लग छड़ाते हैं, जैसे अगर किसी को कॉलाइटिस है, तो पेट में दर्द हो सकता है, अगर किसी को पाइल्स है, फिसर है, तो यह बताएगा कि लेटिन के एरिया के आसबस मुझे दर्द होता है या वहाँ कोई abnormal structure या गांठ या कुछ इस तरह से दिखाई पड़ रही है मुझे महसूस हो रही है अगर किसी को cancer है तो कोई गांठ मैसूस हो सकती है अगर ऊपर से किसी को आतों से खून आ रहा है तो जादा तर cases में liver की बिमारी होती है तो liver से related जो बिमारीयों के लक्षड होते है वो आदमी को दिखाई पड़ सकता है पेट में पानी हो सकता है पीलिया हो सकता है यह सब सार तो इतने लक्षड हैं जिसके अधार पे हम बिमारी को पकड़ सकते हैं कि लेटिन के रस्ते से खून क्यों आ रहा है किसी को मल में और दूसरे असोसियेटेड लक्षड क्या है सबसे पहले यह पता लगाना होगा कि यह किस वजह से हो रहा है अगर कोई यह लक्षड लेकर के हमारे पास आता है तो सबसे पहले हम उसका बहुत ही बिष्तिरत रूप से कुछ प्रस्नावली पूछते हैं फिर उसके बाद उसके आधार पे अनुमान लगाते हैं कि इसको बीमारी है क्या फिर कुछ जांचे करते हैं उसमें जो सबसे महतुपूर है लेटिन के रस्ते की दूरबीन से जांच उसमें हमें लगभग 80-90% केसे में पता लग जाता है कि लेटिन में खून किस वज़े से आ रहा है अगर लेटिन में खून किसी ऐसी वज़े से आ रहा है जैसे कि पॉलिप हो गया, कॉलाइटिस हो गया जिसका कि इलाज सर्जरी से हो सकता है तो उसको हम मरीज को आपरेशन कर देते हैं जादातर केसे में जो लेटरिन में खून आता है उनका इलाज सर्जरी की वज़े से ही किया जा सकता है दवाईयों का रोल उनमें बहुत ही कम होता है जो दवाईया होती है वो चार से पास दिन तक चलाई जाती है अगर उनसे फाइदा हो जाता है तो भी एक बार सर्जन को जरूर दिखाया जाता है कि इसमें आपरेशन की जरूरत है की नहीं है तो इस तरह से हम उचित धंग से मर्ज को पकड़ करके और उसका इलाज करते हैं और समस्या का निदान करते हैं मल में खून आना चुकि ये गंभीर लग्षड है अपने आप में ये खुद एक बिमारी नहीं है ये गंभीर बिमारी का सिर्फ लग्षड है तो इसके बचाव का सिर्फ एक ही तरीका है कि जो अंदरूनी बिमारी है उसका पता लगाया जाए और उसका सही समय पर इलाज कराया जाए नहीं तो कुछ बिमारियां है, कैंसर उफैल सकती है, जानलेवा हो सकती है अलसर्स हो गए, अगर उनका सही समय पर इलाज न किया जाए तो बहुत धेर सारे बिमारियां इसकी वज़े से पैदा होती है खून की कमी हो सकती है और दूसरे अंग प्रभावित हो सकते हैं जोडों का दर्द सुरू हो जाता है और भी अनेकों तरह की बिमारियां उसकी वज़े से पैदा हो सकती है तो सबसे जरूरी है कि अगर किसी को मल में खून आ रहा है तो किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाए हो, उसका उचित धंग से निदान हो, उचित धंग से इलाज हो, सिर्फ यही बचाव का एक मात्र तरीका है मल में खून आना, किसी न किसी गंभीर समस्या का लक्षड होता है, और इसका संबंध भोजन से कम ही देखा गया है, लेकिन कुछ कारण है जो भोजन से संबंदित हैं, जैसे अलसरेटिव कॉलाइटिस हो गया, इसमें दूद या दूद से बनी हुई चीज़ें अगर खाई तो यह दिखा गया कि उसमें दस्त की संभावना बढ़ जाती है, तो यह सलाह दिया जाता है कि जिसको भी अलसरेटिव कॉलाइटिस हो, वो दूद या दूद से बनी हुई चीज़े ना खाएं, उनको एवाइट करें, बाकी चीज़े खा सकते हैं, जिनको पाइल्स या फ ज़्यादातर केस में अंदरुनी जो समस्या है उसका इलाज ही एक उपाए है, जिससे की मल में आने वाले खून गनगा अगुर का वोज़े से यह नहीं कहा जा सकता है, कि किसी को लेट्री ने सुरू हो जाता है, लेकिन हां, अगर बहुत लंबे समय तक कोई बाहर का खान तो जादा तर बाहर का खाना असंतुलित होता है उसकी वज़े से कई तरह की बिमारियां होती है इंफेक्शन होते हैं सबसे पहले किसी को असंतुलित भोजन की वज़े से इम्मुनिटी कम होती है इन्फेक्शन होते हैं, अलसर बनते हैं, उसमें अलसरेटिव कोलाइटिस हो सकता है, और भी कही तरह की इन्फेक्शन होते हैं, तो भोजन से डारेक्ट संबन तो नहीं है, लेकिन इन्डारेक्ट संबन जरूर है कि मल से खून किसी को आ सकता है. अगर किसी को मल में खून आ रहा है तो तुरंथी किसी चिकितसक से सलाह लें किसी डाक्टर से सलाह लें अपना खुद का घरेलेव इलाज ना करें क्योंकि यह बहुत ही गंभीर लक्षड है और जो जादातर डाक्टर या आम जनता जो किसी बात से डरती है वो दो या तीन चीजे ही है उसमें से एक है कहीं से भी खून का रिषाओ होना तो इसको हलके में नहीं लेना चाहिए तुरंथी किसी डाक्टर से सलाह लेना चाहिए दरसल गुदादवार, मलदवार के आसपास बीमारियों की ऐसी केटेगरी है जिसके बारे में लोग बात ही नहीं करना चाहते हैं और इसका परिलाम यह होते हैं कि हमारे पास जो मेडिकल कॉलेज में मरी जाते हैं उनकी बीमारी हैं बहुत ही एडवांस लेविल की बीमारी बढ़कर के आती है और जब इतनी एडवांस हो जाती है तो पहले हम लोगों को मेहनत बहुत ज्यादा करनी पड़ती है दूसरा उनकी इलाज का लाव बहुत ही धीरे उनको मिलता है ज्यादातर केसे में उनका उचिदंग से इलाज भी नहीं हो पाता है तो जैसे ही किसी को मलदवार के आसपा सुने वाले कोई भी बिमारी हो बिना बे जिजग, निसंकोच, डक्टर से संपर्थ करें अगर बात ना बन पाए तो हमारा डिपार्टमेंट इस बारे उनकी सेवा करने के लिए हमेशा तत्पर है